तो आज की जो रेसिपी है that is beat the heat रेसिपी आपको पता है बाहर कितनी जादा गर्मी है तो उसके लिए ये बहुत जरूरी है कि आप कुछ टेस्टी एंड हेल्धी पियें तो आज बनाते हैं सौफ का शर्बत तो सौफ के शर्बत बनाने के लिए मैं मिश्री का यूज कर रही है तोड़ने से क्या होता है जार में easily grind हो जाती है अब मैं दो तरह की सौफ यूज कर रही हूँ ये है थोड़ी मोटी वाली सौफ जिसकी थोड़ी सी खुश्बू अच्छी होती है और ये है पतली वाली सौफ ये juicy जादा होती है जे दोनों के combination से बहुत अच्छा शर्बत का तो मैंने पूरा एक कप भरके दोनों सौफ को मिला के combination ले लिया है और जार में डाल दिया है और ये है मिश्री जिसको मैंने तोड़ के रखा था अब हम इसको मिश्री को जब इसके साथ grind करेंगे तो बहुत easily ये grind हो जाएगी इसके अंदर एलाइची डाली है म बहुत जादा जैसे कुछ भी इसमें particles रहने नहीं चाहिए किसी भी चीज के तो आप सबसे पहले मैंने क्या करना है इसको यहां तो आप दो थरीके हैं यहां इसको पहले से ही चान लो चानने से क्या होगा आपको easy कही लोगों को मूह में आती है soft तो अच्छी नहीं लगत आप इसको बाहर रखोगे तो 6 साथ मेने easily चल जाती है तो अभी मैंने इसको चान लिया है तो चानने के बाद यह जो particles उपर आ गए हैं आप देख सकते हो कितना जादा उपर इसका rough particles आ चुके हैं तो इसको यहां तो आप किसी भी चीज में use कर सकते हो इसको waste नहीं करना कि किसी दूद वगरा में भी यूज कर सकते हो तो इसको side पे करते हैं और जो नीचे पूरा proper powder बन गया है इसको हम एक container में फिल करके रख लेंगे तो आप कभी भी बाहर से आओ आप इसको दो चमच डालो और easily यह सौफ का शर्बत बनके ready हो जाएगा तो अभी मैं आपको बन प्रीमिक्स और डाल दिया मैंने एक गिलास पानी और थोड़ी सी आइस डालेंगे और यह बस हमारा सौफ का शर्बत बिलकुल बनके ready है इन फैक्ट अगर इसके उपर भी जो पार्टिकल्स आ रहे हैं वो आपको नहीं अच्छ लगते तो आप इसको दुबारा से चान कर इसको ग्लास में सर्फ कर सकते हो तो मैंने इसको ग्लास में छान लिया है तो ready हो गया है बहुत ही refreshing and tasty सौंफ का शर्बत इसकी जो fragrance होती है वो भी बहुत अच्छी होती है तो अब मैं आपको बता रही हूँ कि इसको आपको ग्लास में कैसे बनाना इंस्टेंट तो ग्लास म आपको बतास में प्री मिक्स तुबारा से इसके इनदर डाल देंगे एक शाल कर सकते हो मैंने चिया सीड्स औरकिते हैं तो यह आई से थिक हो जाएंगी within 15-20 कि नहीं नहीं डालने हैं मैंने दोनों तरीके से आपको वीडियो में तिखा दिया है तो आप लोग भी जल दी से ये सव अधे शर्बत का प्रीमिक्स बनाके घर पर रख लो और कोई भाहर से उसको जरूर पिलाओ और लू से बचाओ डू ट्रय यस रेसिपी तिल देन स्टे stay healthy, keep smiling, bye-bye